अबे वो रैम्बो का बाप है, टर्मिनेटर का चाचा है, रॉकी का दादू है और ब्रूसली का नाना है। लास्ट एक्शन हीरो वो।
एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी, उसके बाद मैं
Salim Khan क्यों चाहते हैं कि मझधार के रीमेक में salman khan काम करें और मझधार फिल्म की कहानी क्या है? जी हां दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की इस नई अपडेट में। मझधार 1996 में रिलीज हुई हिंदी भाषा की फिल्म थी। फिल्म के कलाकारों में salman khan, मनीषा कोइराला और राहुल रॉय शामिल थे। इस फिल्म के निर्देशक थे Esmayeel Shroff, प्रोड्यूसर थे Praveen Thakar और लेखक थे Salim Khan यानी कि salman khan के पिता। और इस फिल्म को म्यूजिक दिया था नदीम श्रवण ने। ये फिल्म 29 मार्च 1996 को रिलीज हुई थी। ये कहानी तीन बचपन के सबसे अच्छे दोस्त की है, कृष्णा, राधा और गोपाल। कृष्णा यानी कि राहुल रॉय और राधा यानी कि मनीषा कोइराला प्यार में हैं और गोपाल राधा से प्यार करता है। गोपाल कमाई करने और वित्तीय रूप से मजबूत बनने के लिए जाता है ताकि उसकी वापसी पर वो राधा से शादी कर सके। इसी बीच जब गोपाल चला गया, कृष्णा और राधा बहुत घनिष्ठ संबंध में शामिल हो गए, जिसके परिणाम स्वरूप राधा गर्भवती हो गई। तब गोपाल यानी कि salman khan राधा के जीवन में लौट आता है। राधा जो अभी भी कृष्णा से प्यार करती है, गोपाल के लिए अपनी भावना को व्यक्त करने में असमर्थ है। गोपाल के लिए हालात अनुकूल हो जाते हैं और वो राधा से शादी करने में सफल होता है और बाद में राधा एक शिशु यानी कि कृष्णा के बच्चे को जन्म देती है। दोषी राधा गोपाल को शांति के साथ छोड़ देती है, जो सोचता है कि शांति उसकी बेटी है और कभी वापस नहीं आती, और जाकर वो अपने पिता के घर में छुपती है। बाद में राधा नदी में कूदकर आत्महत्या करने का प्रयास करती है, लेकिन वो विफल रहती है। उसे पुलिस द्वारा पकड़ा जाता है और वो उसे अपनी निगरानी में रखते हैं। गोपाल को पता चलता है कि राधा कहाँ है और वो राधा से मिलने आता है। राधा गोपाल को बताती है कि वो कृष्णा से प्यार करती थी और शांति कृष्णा की बेटी है। गोपाल टूट जाता है और कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा और वो अपनी इच्छा और हाथों से शांति को कृष्णा के पास पत्र के साथ भेजता है। कहता है कि वो वैसे ही जा रहा है जैसे आया था। कृष्णा की बेटी को अपने असली पिता को सौंपकर गोपाल फैसला करता है कि वो अपनी सारी संपत्ति शांति को दे रहा है। इसके साथ ही वो वहां से तलाक के कागजात भेजता है। वो राधा को इस रिश्ते से मुक्त कर रहा है ताकि वो अपनी जिंदगी अपनी तरीके से जी सके। गोपाल फिर से जहाज से चला गया। भविष्य में बुजुर्ग गोपाल बिस्तर पर लेटे हुए कृष्णा से मिलता है और कहता है कि वो सिर्फ कृष्णा से मिलना चाहता है और वो अब मर सकता है। गोपाल मर जाता है। कृष्णा अपनी बेटी से कहता है कि उसी रात जब गोपाल चला गया, राधा हर किसी को छोड़कर अपना बाकी का जीवन व्यतीत करने के लिए आश्रम चली गई। कृष्णा ने दूसरे दिन पत्र पढ़ा था, तब तक राधा की मृत्यु हो चुकी थी। तो दोस्तों, मैं आपको याद दिला दूं ये फिल्म salman khan के पिता Salim Khan द्वारा लिखी गई थी। हालांकि ये फिल्म ज्यादा कामयाब नहीं हो सकी, लेकिन salman khan इसका फिर से रीमेक बनाना चाहते हैं नए जमाने के हिसाब से और नई स्टार कास्ट के साथ, क्योंकि salman khan चाहते हैं कि ये फिल्म फिर से बनाई जाए और इसे इस बार सुपर डुपर हिट बनाया जाए, क्योंकि वो इस फिल्म को अपने पिता को समर्पित करना चाहते हैं या ट्रिब्यूट करना चाहते हैं। तो दोस्तों ये है salman khan का प्यार अपने पिता के लिए। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या salman khan को मझधार का रीमेक बनाना चाहिए? आपको क्या लगता है और आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहिए हमारा चैनल Bollygrad Studioz।